जय हिंद साथियों। साथियों आप लोग को बतला दें, अभी के सेशन में हम लोग देखेंगे रेलवे के द्वारा पूछे गए टॉप 25 क्वेश्चंस। टॉप 25 ये ऐसे सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो आप लोग के रेलवे में बार-बार पूछे जाते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर देख सकते हैं, ये जो क्वेश्चन है रेलवे में दो बार पूछा गया है और दोनों ये क्वेश्चन ग्रुप डी में ही दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन क्या था, तो प्रतिरोध की एसआई इकाई इनमें से किसके समतुल्य होती है। ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोग का दो बार रेलवे ने पूछ चुका है पहले, तो आप लोग इस सेशन को मिस मत करिएगा। ऐसे ही आप लोग के टॉप सिलेक्टेड 25 टोटल क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों के रेलवे के एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं। हम बार बार दोहरा रहे हैं, ये क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं, इसको आप लोग मिस मत करिएगा साथियों, अगर आप लोग रेलवे का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। तो चलिए सेशन को स्टार्ट किया जाए। हम लोग का पहला नंबर क्वेश्चन कर रहा है, प्रतिरोध की एसआई इकाई इनमें से किसके समतुल्य होती है। बतलाइए, आप लोग के पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं साथियों, आप लोग इनमें से राइट आंसर बतलाइए। और देख सकते हैं आप लोग ये क्वेश्चन दो बार पहले प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। ठीक है, प्रतिरोध की एसआई इकाई इनमें से किसके समतुल्य में होती है? Ampere per volt, coulomb per joule, volt per ampere and या फिर आप लोग का ऑप्शन नंबर डी है जूल पर कूलम। आप लोग बतलाइए इन चारों में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। हम हर एक क्वेश्चन के लिए आप लोग को पाँच सेकंड का टाइम देते हैं साथियों। ठीक है, प्रतिरोध की एसआई इकाई इनमें से किसके समतुल्य में होती है? तो आप लोग के राइट आंसर हो जाएंगे volt per ampere. Option number C is the right answer. Next question, second number question कर रहा है, सेकंड नंबर क्वेश्चन, बिजली के प्रतीक आर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बतलाइए, बिजली के प्रतीक आर का जो प्रयोग है वो किसके लिए किया जाता है? आप लोग देख सकते हैं ये क्वेश्चन RRB ALP technician में 21/8/2018 को पूछा हुआ है। आप लोग के ऑप्शन नंबर ए है अपवर्तन, ऑप्शन नंबर बी गूंज, ऑप्शन नंबर सी विरल करना, option number D is the प्रतिरोध। बतलाइए आप लोग के राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिजली के प्रतीक आर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे साथियों ऑप्शन नंबर डी प्रतिरोध। Option number D is the right answer. बिजली के प्रतीक आर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो प्रतिरोध के लिए किया जाता है। Option number D is the right answer. Next question, third number question कह रहा है, थर्ड नंबर क्वेश्चन कि अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली के अनुसार विद्युत धारा की इकाई क्या है? आप लोग देख सकते हैं ये भी क्वेश्चन पहले रेलवे ने दो बार पूछ दिया है। रेलवे जेई में 2016 एंड RRB ALP technician में 30/8/2018 को ये क्वेश्चन पूछा गया था। अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली के अनुसार विद्युत धारा की इकाई क्या है? आप लोग का ऑप्शन है कूलम, जूल, वाट या फिर एम्पियर। आप लोग के राइट आंसर हो जाएंगे option number D ampere. Option number D is the right answer. अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली के अनुसार विद्युत धारा की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। Option number D is the right answer. Next question, four number question कर रहा है, फोर नंबर क्वेश्चन साथियों, प्रतिरोध की एसआई इकाई है। प्रतिरोध की एसआई इकाई है। एसआई जो है वो हिंदी में लिखा है, ऐसे आप लोग का एसआई जो भी कैंडिडेट कंफ्यूज है वो जान जाए कि ये एसआई है। ठीक है, प्रतिरोध की एसआई इकाई है, क्या है बतलाइए। आप लोग के पास चार ऑप्शन है, कूलम है, ओम है, जूल है या फिर न्यूटन है। बताइए फटाफट आप लोग का राइट आंसर क्या है। प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे ohm. Option number B is the right answer. प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो ओम है। Option number B is the right answer. Next question five number question कर रहा है। फाइव नंबर क्वेश्चन साथियों, किसी चालक तार का प्रतिरोध तापमान के बढ़ने से डैश है, क्या है बतलाइए। घटता है, बढ़ता है, अप्रभावित होता है या फिर इनमें से कोई भी नहीं होगा। बतलाइए चारों में से क्या हो जाएगा। किसी चालक तार का प्रतिरोध तापमान के बढ़ने से डैश है, क्या होता है बताइए। तापमान के बढ़ने से क्या होता है? आप लोग देख सकते हैं सारे ये क्वेश्चन जो है ये सिलेक्टेड क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले, ठीक है। आप लोग सही आंसर हो जाएंगे बढ़ने से जो है बढ़ता है, ठीक है। किसी चालक तार का प्रतिरोध तापमान के बढ़ने से क्या होता है? बढ़ता है। Option number B is the right answer. Next question है six number question. Six number question कर रहा है साथियों, जब एक परिपथ में कई प्रतिरोध श्रृंखला में जुड़े हुए होते हैं तो करंट का मान बतलाइए क्या होता है? बढ़ता है, कम होता है, आधा हो जाता है या फिर एक ही रहता है? बतलाइए। आप लोग साथियों कमेंट करते रहिएगा, ठीक है। आप लोग कमेंट करिएगा तो देखिए इससे आप लोग का अभ्यास होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप लोग लाइव क्लासेस में ही जाकर के कमेंट करिए तो उससे आप लोग का अभ्यास होगा। आप लोग कमेंट करते रहिए, उससे आप लोग का जो है अभ्यास होता है कि हाँ हमने क्या कमेंट किया है, हमारा राइट आंसर क्या है, ठीक है। नहीं तो मन में ऐसे छल कपट सभी का रहता है कि नहीं मैंने तो बी सोचा था, बी हो जाएगा राइट आंसर। तो जो कंफर्म है उसको पहले कमेंट मार दीजिए, उसके बाद आप लोग इसको मिला सकते हैं कि हाँ आप लोग का सही था या गलत था। कर रहा है हम लोग का क्वेश्चन, जब एक परिपथ में कई प्रतिरोध श्रृंखला में जुड़े हुए होते हैं तो करंट का मान क्या होता है? बढ़ता है, कम होता है, आधा हो जाता है या फिर एक ही रहता है? तो आप लोग राइट आंसर हो जाएंगे option number D is the right answer, एक ही रहता है। Next question seven number question करा है। सेवन नंबर क्वेश्चन साथियों, प्रतिरोध को डैश के द्वारा निरूपित किया जाता है, किसके द्वारा निरूपित किया जाता है बतलाइए। किया गया कार्य बाई आयोस आवेश है, सॉरी आवेश, या फिर किया गया कार्य आवेश इंटू धारा, किया गया कार्य इंटू समय, किया गया कार्य बाई धारा इंटू समय। बतलाइए आप लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा। प्रतिरोध को डैश के द्वारा निरूपित किया जाता है। ये क्वेश्चन आप लोग का ग्रुप डी में दो बार पूछा हुआ है। आप लोग ये सब जो भी क्वेश्चन दो बार पूछे गए हैं साथियों, उसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के एक अलग नोट्स बाद में बना लीजिएगा, ठीक है। प्रतिरोध को डैश के द्वारा निरूपित किया जाता है, तो आप लोग के राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, किया गया कार्य इंटू ब्रैकेट में आवेश इंटू धारा। Option number B is the right answer. Next question eight number question, Ohm के नियम के अनुसार यदि करंट I बढ़ता है और संभावित वोल्टेज भी स्थिर रहता है तो क्या होगा? प्रतिरोध कम हो जाता है, विभवांतर घट जाता है, प्रतिरोध अपरिवर्तित रहता है या फिर प्रतिरोध बढ़ता है। बताइए आप लोग के पास चार ऑप्शन है साथियों। ओम के नियम के अनुसार यदि करंट I बढ़ता है और संभावित वोल्टेज यानी कि वी स्थिर रहता है तो क्या होगा? आप लोग के पास पाँच सेकंड का टाइम है, बतलाइए राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों। ओम के नियम के अनुसार यदि करंट बढ़ता है और संभावित वोल्टेज स्थिर रहता है तो प्रतिरोध कम हो जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। Option number A is the right answer. Next question nine number question कर रहा है नाइन नंबर क्वेश्चन साथियों कि किरचॉफ का प्रथम नियम किस राशि के संरक्षण का आधारित है, संरक्षण पर आधारित है। किरचॉफ का प्रथम नियम किस राशि के संरक्षण पर आधारित है, आप लोग बतलाइए। ये क्वेश्चन आप लोग का एसएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आप लोग के पास चार ऑप्शन है, संवेग, ऊर्जा, वोल्टता या फिर विद्युत धारा। किरचॉफ का प्रथम नियम किस राशि के संरक्षण पर आधारित है? आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे विद्युत धारा। Option number D is the right answer. Next question है ten number question. Ten number question कह रहा है साथियों, विद्युत आवेश की एसआई इकाई क्या है? विद्युत आवेश की एसआई इकाई क्या है? वोल्ट है, एम्पियर है, कूलम है या फिर ओम है, बतलाइए। ये सब क्वेश्चन आप लोग के सिलेक्टेड क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन आप लोग के रेलवे में पूछे भी जा सकते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। तो आप लोग जो भी सेशन कर रहे हैं इसको ध्यान से करिएगा, और जो भी कैंडिडेट्स हमारे चैनल पर नए हैं उनको बतला दें कि डिस्क्रिप्शन में हम पहले के सभी फोर क्लासेस का लिंक दे दिए हैं, आप लोग जा करके वो सारे क्लासेस को वॉच करिए, आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्लासेस हैं साथियों। क्वेश्चन कर रहा है विद्युत आवेश की एसआई इकाई क्या है? वोल्ट है, एम्पियर है, कूलम है या फिर ओम है? आप लोग सही आंसर हो जाएंगे कूलम है। Option number C is the right answer. Next question eleven number question कह रहा है विद्युत धारा डैश का प्रवाह है। विद्युत धारा किसका प्रवाह है बतलाइए। तरंग का है, विद्युत आवेश का है, पानी का है या फिर प्रकाश का है, बतलाइए। विद्युत धारा डैश का प्रवाह है, तरंग, विद्युत आवेश, पानी या फिर प्रकाश। आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे साथियों विद्युत धारा विद्युत आवेशों का प्रवाह है। Option number B is the right answer. Next question twelve number question कह रहा है किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल, किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ क्या होगी? दूरी के साथ बढ़ती है या फिर दूरी के घन के साथ घटता है या फिर दूरी के साथ घटता है या फिर दूरी के वर्ग के साथ घटता है, बतलाइए। आप लोग के पास चार ऑप्शन है। ये क्वेश्चन आप लोग का पूछा हुआ है, ध्यान रखिएगा। आरआरबीजेई चौदह बारह दो हजार चौदह में यह क्वेश्चन आप लोग का पूछा हुआ था। किसी आवेश का विद्युत क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल क्या होगा बतलाइए। आप लोग के पास चार ऑप्शन है, राइट आंसर हो जाएंगे दूरी के वर्ग के साथ घटता है। ध्यान रखिएगा किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल दूरी के वर्ग के साथ घटता है। Option number D is the right answer. Next question thirty number question कर रहा है थर्टी नंबर क्वेश्चन, विद्युत चालक की प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है? विद्युत चालक की प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है? ये आप लोग का ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा हुआ है। अनुभाग का क्षेत्रफल, सभी दिए गए विकल्प, लंबाई या फिर सामग्री। आप लोग के पास चार ऑप्शन है, बतलाइए राइट आंसर क्या हो जाएंगे। विद्युत चालक की प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है? आप लोग के राइट आंसर क्या हो जाएंगे साथियों? तो हम बतला दें आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी, सामग्री। Option number D is the right answer. Next question forty number question कर रहा है फोर्टी नंबर क्वेश्चन साथियों, तांबा की प्रतिरोधकता है, तांबा की प्रतिरोधकता है क्या है बतलाइए, क्या हो जाएगी बतलाइए। अच्छा ये जो बतला दे टेन का पावर है, ठीक है, ये जो है टेन का पावर टेन होता है, ऐसे होता है, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए जैसे कि तांबा की प्रतिरोधकता है क्या है, तो one point six nine into ten का पावर टेन का पावर टेन टू मीटर, ठीक है, ऐसे आप लोग का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो जैसे ये सामने लिख दिया है ना टाइपिस्ट, बट यहाँ पर क्या हो जाएगा ना, जैसे ऊपर में दिया है ये पावर है आप लोग का, जैसे टेन का पावर माइनस एट ओम है, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ऐसे आप लोग का ऑप्शन है। तांबा की प्रतिरोधकता है क्या है, तो आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी 1.69 इंटू टेन का पावर एट ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर क्वेश्चन कर रहा है फिफ्टी नंबर क्वेश्चन साथियों कि विद्युत प्रवाह को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है। विद्युत प्रवाह को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है <coughs> बतलाइए। गैल्वेनोमीटर, रियोस्टेट या फिर वोल्टमीटर या फिर एमीटर। क्या हो जाएगा? विद्युत प्रवाह को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है, तो आप लोग के राइट आंसर हो जाएंगे ammeter. Option number D is the right answer, ammeter. Next question sixty number question कह रहा है साथियों विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? लाइव तार में, भू संपर्क तार में, न्यूट्रल तार में या फिर इनमें से कोई नहीं। विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? सही आंसर हो जाएंगे लाइव तार में लगाया जाता है। Option number A is the right answer. Next question seventy number question, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत प्रवाह के तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है? बतलाइए। इलेक्ट्रिक बल्ब यानी कि फिलामेंट के साथ, इलेक्ट्रिक हीटर, माइक्रोवेव या फिर इलेक्ट्रिक आयरन। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत प्रवाह के तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है? बतलाइए। आप लोग के पास चार ऑप्शन है, राइट आंसर हो जाएंगे क्या? निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत प्रवाह के तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है? आप लोग का सही आंसर हो जाएंगे microwave. Option number C is the right answer, microwave साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन 80 नंबर क्वेश्चन कर रहा है 80 नंबर क्वेश्चन साथियों, एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होता है। एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होता है क्या होता है? उच्च होता है, निम्न होता है, बहुत निम्न होता है या फिर बहुत उच्च होता है। एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होता है क्या होता है बतलाइए। आप लोग के पास पाँच सेकंड का टाइम है। एक प्रति एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होता है क्या होना चाहिए बतलाइए, क्या होना चाहिए? आप लोग के पास चार ऑप्शन है, आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे बहुत निम्न होना चाहिए। ठीक है, एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान क्या होना चाहिए? तो बहुत निम्न होना चाहिए। Option number C is the right answer. Next question है 19, निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा चालक में विभवांतर बनाए रखने में मदद करता है? निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा चालक में विभवांतर बनाए रखने में मदद करता है? तो आप लोग के पास ऑप्शन है सेल या बैटरी, एमीटर, वोल्ट मीटर या फिर गैल्वेनोमीटर। निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा चालक में विभवांतर बनाए रखने में मदद करता है? तो आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे सेल या battery. Option number A is the right answer, cell या बैटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 नंबर क्वेश्चन, डैश के द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। बताइए किसके द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, कंडेंसर के द्वारा, रेक्टिफायर के द्वारा, एम्पलीफायर के द्वारा या फिर फिल्टर के द्वारा। डैश के द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। किसके द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है? तो आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे साथियों option number B is the right answer, rectifier के द्वारा, रेक्टिफायर के द्वारा। Option number B is the right answer, rectifier के द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। Next question 21 number question, 21 number question है साथियों, विद्युत बल्ब का सूत्र यानी कि फिलामेंट आमतौर पर टंगस्टन का क्यों होता है? बताइए क्या कारण है वो टंगस्टन का क्यों होता है? तो आप लोग का ऑप्शन है इसकी उच्च चालकता तथा गलनांक के कारण, इसकी उच्च प्रतिरोधकता तथा गलनांक के कारण, इसकी उच्च प्रतिरोधकता तथा क्वथनांक के कारण, इसकी उच्च चालकता तथा क्वथनांक के कारण। विद्युत बल्ब का सूत्र यानी कि फिलामेंट आमतौर पर टंगस्टन का क्यों होता है? तो आमतौर पर वो टंगस्टन का इसलिए होता है क्योंकि इसकी उच्च प्रतिरोधकता का तथा गलनांक के कारण। ठीक है, option number B is the right answer. Next question 22 number question कर रहा है साथियों, प्रकाश बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए डैश धातु का उपयोग किया जाता है। प्रकाश बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए डैश धातु का उपयोग किया जाता है। तो किस धातु का उपयोग किया जाता है प्रकाश का बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए? बतलाइए, नाइक्रोम, कॉपर, निकिल या फिर टंगस्टन। तो आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे साथियों option number D is the right answer, tungsten. Option number D is the right answer, tungsten. प्रकाश का बल्ब फिलामेंट बनाने के लिए टंगस्टन धातु का उपयोग किया जाता है, ध्यान रखिएगा साथियों। Option number D is the right answer. Next question 23 number question, किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो आप लोग के ऑप्शन है, चार ऑप्शन है साथियों, बतलाइए फटाफट राइट आंसर क्या हो जाएगा। किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? न्यूट्रॉन की गति, प्रोटॉन की गति, प्रोटॉन की गति, इलेक्ट्रॉनों की गति। तो आप लोग के राइट आंसर हो जाएगा साथियों इलेक्ट्रॉनों की गति। Option number D is the right answer. किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो option number D is the right answer, इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण। ठीक है, next question 24 number question, 24 number question है साथियों, वोल्टेज को स्थिर रखते हुए यदि अधिक लैंपों को एक श्रेणी परिपथ में जोड़ा जाता है तो परिपथ में कुल धारा क्या होती है? बढ़ती है, घट जाती है, समान रहती है या फिर अनंत हो जाती है? तो आप लोग के सही आंसर हो जाएंगे साथियों, घट जाती है। ठीक है, वोल्टेज को स्थिर रखते हुए यदि अधिक लैंपों की एक श्रेणी परिपथ में जोड़ जोड़ा जाता है तो परिपथ में कुल धारा जो है वो घट जाती है। Option number B is the right answer. Next question है 25 नंबर क्वेश्चन कर है साथियों, इलेक्ट्रिकल वायर हेतु अंतर्राष्ट्रीय रंग रंग कोड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प न्यूट्रल वायर दर्शाता है? बताइए कौन सा रंग जो है कोड के अनुसार निम्नलिखित में से न्यूट्रल वायर जो है दर्शाता है? लाल, हरा, नीला या फिर पीला। ये लास्ट क्वेश्चन है आप लोग का साथियों, राइट आंसर दीजिएगा आप लोग, बतलाइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। इलेक्ट्रिकल वायर हेतु अंतर्राष्ट्रीय रंग कोड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प न्यूट्रल वायर दर्शाता है? तो आप लोग का सही आंसर हो जाएंगे नीला जो रंग होता है, नीला रंग का वायर वो आप लोग का न्यूट्रल वायर दर्शाता है। Option number C is the right answer. साथियों रोजाना ऐसी प्रैक्टिस सेट को करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलिएगा। साथियों यह हम आप लोगों को डेली प्रैक्टिस सेट कराते हैं जो कि रेलवे एग्जाम के लिए टॉप 25 क्वेश्चन हम आप लोग को डेली आप लोगों के सामने प्रस्तुत करते हैं साथियों। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को शेयर करना तो जरूर ही करिएगा साथियों। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।